अगर आपके लिए अच्छी खबर यहां पर डियूल सिम का सपोर्ट मिल गया है तो आपके क्या करना है डियूल सिम के लिए बहुत सिंपल प्रोसीजर है मैं आपको बताने वाला और यहां पर पिछले आइपोन यानि जो पुरान आइपोन आइपोन 10, 6, 7, 8 है उसमें आपक सपोर्ट मिले का कि नहीं मिले का इसीम है तो आज उनके बारें बात करने वाले तो फिर करिए वीडियो स्टार्ट तो फिर चालिए तो भया सबसे पहले बात करते जो उनके तीन नहें मोडल आए अभी 10R, 10S, 10S Max तो उसमें आज दोस्तों आपको एक अपडेट मिला होगा iOS 12.1 तो उसको आपको अपडेट करने जरूर ही है यह dual SIM एक्टिविट करने के लिए तो सबसे पहले किया करने आपको अपडेट करने ला है अगर आपने अपडेट कर चुक है तो यहाँ पे आपको एक मेसेज करना है एक दम सिंपल है डिवल सीम एक्टिविट करने के लिए तो फर्स्ट टेप किया है आपको वन टूवन पर मेसेज करना है यहां पर एकट करने करना है और बेज activity on कर देना है फिर से आपको एक mail भेज रहे हम यहां पर क्या होगा जो आपको कि प्लान अगर उसमें क्लिक करें तोह जेएका उससे आपको जो बार कॉड़ लेए कॉसrad May कि यहांज बाध को को क्लमेसिंग ना था तो आपको ने कहा देना भाईया जी करवाना जाते हैं तो बस बात में आपको फ्यू फ्यू होवर यानि थोड़े घंटे में आपका जो यहां पे अपको नजर आएगे अब दोस्तों बात करते जो आईफोन के पुराने मोडल है इसमें आपको अपडेट के थूरू प्रोशिवल है किया तो भाईया जी नहीं इसमें आपको हाडवेर की जरूरत पड़ते हैं जो कि हाडवेर में हाडवेर बेस है तो यह आपको अ दोस्तों यही थी आज की वीडियो अगर वीडियो में पया लगा तो लाइक कर जाना हो सकने हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगले वीडियो मिलते हैं जाहिन! वन्दे महात्रो! झाल झाल